कि हमारा जो टोपिक चला है कामिकल गाइनेटिक्स उसमें आल्मोस्ट हम हमारा जो चैप्टर है वो कंप्लीट कर चुके हैं और आज जो हमारा है लास्ट टोपिक है और वह कौन सा है अभिक्रिया वेग पर तापकी निर्वड़ता समाने दर हम यह कहते हैं कि यदि हम 10 दिग दुगना हो जाता है लगबग दुगना हो जाता है हो जाता है इसे हम क्या कहते हैं ताप गुनांक कहते हैं ताप गुनांक कहते हैं तो का ताप गुनांक होता क्या है ताप गुनांक क्या होता है एक अनपात होता है रेशो होता है कि इसका वेग नियतांक का अनपात होता ह जैसे K T plus 10 और K T, K T कोई भी ताप मान सकते हैं, जैसे मालिय मैंने कितना है, K T मालिय 25 डिगरी सेल्चिस टेंपरेचर है, तो T plus 10, इसका मदलब K T plus 10 है, T plus 10 वो कितना हो जाएगा, 35 डिगरी सेल्चिस हो जाएगा, और ये लगबग किसका होता है, दो गुणा हो जाता है, तो विक्रिया का जो वेग है, वो बढ़ जाता है, तो पहला जो होगा इसके अंदर, क्या होता है, इसके अंदर, आपका कुलिजन सगट, ठीक है, आवर्ती, आवर्ती में व्रदी, जो कुलिजन जो आपकी फ्रिक्वेंसी है, कुलिजन फ्रिक्वेंसी या टक्रों की संग के ह हम यह कह सकते हैं कि उसके अंदर व्रद्धी हो जाती है तो जनरली हम यह कहते हैं कि अगर आप ताप बढ़ाते हो तो क्या होगा इसके अंदर जो भी अभिकारक है वो एनरजी अक्षोशित करके उनकी गती जूर्जा बढ़ जाती है तो मैंने ये ध्यान रखना है ताप बढ़ाने पार ताप अगर आप क्या करते हो इंक्रीज करते हो तो क्या बढ़ जाता है अन्वों की गती जूर्जा बढ़ जाती है जब उसकी गति जुचा बढ़ेगी अणों की तो उसके अंदर क्या होगी टक्रों की जो संख्या है वो क्या हो जाएगी टक्रों की संख्या जो है वो बढ़ जाती है बढ़ जाती है जब टक्रों के संख्या बढ़ेगी तो अभिक्रिया का वे क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा परंचों हमें ये ध्यान में रखना है कि 10 टिगरी ताप बढ़ाने पर गतिज उर्जा केवल केवल तीन परतिसथ ही बढ़ती है तीन परसेंट ही बढ़ती है इसका मतलब यह होगा अगर गति जूर्दा तीन परसेंट हमारी बढ़ेगी तो अजो अभिकरिया का वेग है वो भी कितना बढ़ना चाहिए तीन परसेंट ही बढ़ना चाहिए प्रंतु प्रंतु होता क्या है इसके अंदर प्रंतु जो अभिकरिया वेग है अभिकरिया वेग वो कितना हो बढ़ जाता है लगबग दो सो परतिसत बढ़ जाता है वो क्या होगा दो सो परतिसत बढ़ जाता है आता है शिर्फ इस एक कारक के अधार पर हम यह कहें कि अभी संगत कि तखर्थ मुंन थान्कों का अनुपात होता है जिसमें अंतर हो जो तक से बराबर है लग वक दो या तीन के भराबर होता तो यह अभिक्रिया की व्यां और यह क्यो बड़ जयता इता shortcuts हो जाती है यह तो Communist प्रिक्वेन्सी में वर्दी हो जाती है तो अब जाते हैं जैसे आप नहीं गो बढ़ाएंगे तो वह रुझा को शो City करेंगे उनकी गतिजुर्जा बढ़ Nearly जाएगी तो टक्रों की संख्याइ unanimous प्रभ कि अभे क्या हो जाएगा इसमें बढ़ जाएगा लेकिन लेकिन आपने ध्यान रखना है कि 10 डिकर अगर आप ता बढ़ाते हो तो गति जूर्जा कितनी बढ़ती है केवल 3% ही बढ़ती है जब ये केवल 3% बढ़ेगी लेकिन हमको पता है कि अभिक्रिया का जो वेगागू कितना कारक दिया गया परभावी टक्रों की संख्या में व्रदी दूसरा जो कारक उनसा दिया गया परभावी टक्रों की संख्या में व्रदी दूसरा आपका फैक्त दिया गया परभावी टक्रों की संख्या में व्रदी ठीक है क्योंकि हमको पता है कि आपका सभी जो टक्रें हो प्रभावी होती है ठीक है और जो अभिक्रिया का जो वेग है अभिक्रिया का वेग किस पर निर्पर करता है प्रभावी टक्रों पर ही निर्पर करता है तो हम यह कह सकते हैं कि प्रभावी टक्र क्या होती है यानि कि वे टक्रें वे टक्रें टक्रें जो अभिकारक को अभी कारक को उत्पाद में बदल देती है उत्पाद में बदल देती है देती है क्या कहलाती है वो परभावी टकरें कहलाती है ठीक है परभावी टकरें कहलाती है तो यह ध्यान अपना है प्रभावी टक्र क्या होगे उसके अंदर मैंने जो आपके कुलिजन थेओरी थी उसके अंदर हमें बताया था कि उसके अंदर क्या होंची यह तो मिनिममम एनरजी होंची जिसको हम देली उजा करते हैं और दूसरा वो एक निश्चित अभीविन्या जो है वो क्या हो जाती है दूगनी हो जाती है एक साइंटिस्त थे मैक्सवेल क्लार्क मैक्सवेल क्लार्क मैक्सवेल क्लार्क मैक्सवेल एंड वोल्जमान मैक्सवेल एंड वोल्जमान वोल्जबान इन्होंने क्या किया था एक ग्राफ बनाया था किसके बीच में परभावी टक्रों का अंश ठीक है किसके बीच में परभावी टक्रों का अंश और उर्जा के बीच में और उर्जा के बीच में परभावी टक्रों का अंश क्या हो गया आपका टोटल टक्रों में से कितनी टक्रे हैं जो क्या होती है प्रबावी होती है था तो किसके अंदर बदल जाती है उत्पाद के अंदर बदल जाती है उसके बीच में उसके बीच में नोंने क्या किया था एक ग्राफ खिंचा था और इस तरह का इनको एक ग्राफ मिला इस टाइप का इनको क्या मिला एक graph मिला ठीक है तो यह तो क्या प्रभावी टक्रों का अंस यानके dn upon n note n note क्या है यहाँ पर कुल आपके के अंदर टक्रे है और dn क्या है उनका अंस है जो प्रभावी होती है तो इनके बीच में हुआ तो इनों यह बताया कि वे अनू जिनकी उर्जा मैं इसको e point से परदर्शित कर रहा हूँ वे अनू या वे अभिकारक जिनकी उर्जा e से ज़्यादा इस बिंदू से ज़्यादा होती है तो वो टकरें के इसमें बदल जाती है उनकी जो उर्जा है किस बिंदू से इस e बिंदू से इतने कितने इसके अंदर अगर आपने देखें कि अगर इतनी जो आपके अनू की संख्या है जिनकी उर्जा क्या है इस बिंदू से ज़्यादा है इस बिंदू से ज़्यादा है जब उर्जा इस बिंदू से ज़्यादा होती है तब उनके जो उर्जा है वो देली उर्जा से ज़्यादा हो जाती है जब उनके उर्जा देहली उर्जा से जादा होगी तो वो किसमें बदल जाएंगे उत्पाद के अंदर बदल जाएंगे तो इतने अन्मों का जो अंस है वो किसमें बदल जाता है उत्पाद में बदल जाता है और जो दूसरे जो आपके अनू है उनकी जो उर्जा होती है ये लगबग जो सबी जो है most of जो आपके अभिकारक है उनकी जो उर्जा वो अधिक्तम होती है लेकिन यह है देहली उर्जा से कम होती है इस पॉइंट से जो आगे सारी उर्जा होगे उनकी जो उर्जा होती है व इसको आप क्या के सकते हो अधिक्तम संभावित गतिज उर्जा कहते हैं गतिज उर्जा कहते हैं तो यह आपने ध्यान रखना है उन्होंने एक ग्राफ दिया था किसने क्लार्क मैक्सवेल और वोल्जमान ने और इस ग्राफ को आप क्या कहते हो क्लार्क मैक्सवेल वोल्जमा मोर्जमान वित्रन्नियम कहते हैं तो मैं दुबधे इसके इंदर विंहों किस किसके बीच में ग्राफ खिंचा था इन्होंने किस किस के बीच में ग्राफ के उन्हों जी नड़ों की उर्जा ज्यादा होगी उनकी जो उर्जा होती है वो देली उर्जा से ज्यादा हो जाती है तता हो किसमें बदल जाते हैं उत्वाद में बदल जाते है माल लेते हैं यह आपका ग्राफ है किस पर है आपका केटी पर है अगर यही हम graph बनाएं किसके बीच में दू, दस डिगरी ताफ बढ़ाकर बनाएं तो यह तो हो गया हमारा इसके बीच में DN upon N note के बीच में परवावी टक्रों के बीच में और इदर हमने क्या ले लिया उर्जा के बीच में तो माल लेते हैं हम यह हमारा कौन सा graph है पहले बाला graph है जो किसके उपर है KT ताफ ती आपकर कितना हो सकता है 10 होगा यह 20 होगा 30 होगा कुछ भी और दूसरा हम graph ले रहे हैं किसके बीच पे ले रहे हैं यह जो graph जो प्राफ़त हुआ उसको KT प्लस 10 डिगरी पर प्राफ़त हुआ ठीक है आप यह आपका यहां पर क्या है E बिंदू है इससे ज़्यादा जितने भी अनू है इस बिंदू से ज़्यादा जिनकी भी उड़ जा है वो किसमें बदल जाएंगे उत्पाद के अंदर बदल जाएंगे तो माल लेते हैं यह E बिंदू हमारा हो गया यह पॉइंट A है यह हमारा पॉइंट B है और इसको C माल लेते है इसको D माल लेते है और इसको हम क्या माल ले E माल ले और इसको हम क्या माल ले F माल लेते है ठीक है तो जो हमारा यह एरिया जो है शेतर कौन सा A, B, यह आपका C और यह D, यह वाला जो शेतर है, यह A, B और C, D शेतर, और दूसरा शेतर कौन सा हो गया हमारा, जो K प्लस 10 डिगरी पर है, कौन सा शेतर हुआ, यह वाला यहां से A, दूसरा शेतर कौन सा है, दूसरा हमारा शेतर हो गया, कौन सा, यह A, फिर य हमारा D तो ये जो शेतर है वो क्या है इसका लगभग इस शेतर का ये जो शेतर है लगभग क्या होता है दुबना होता है इसका मतलब क्या हो गया कि जो परभावी तक्रों की संख्या क्या होगी दुबनी होगी जब परभावी टक्रों की संख्या दूबनी हो गई इसका मतलब अभिक्रिया का वेग भी क्या हो जाता है दूबना हो जाता है तो आपने धान में रखना है कि 10 डिगर अगर टेंपरेचर आप बढ़ाते हो तो टक्रों की संख्या के कारण अभिक्रिया कभी नहीं बढ़ता वो किसके कारण बढ़ता है परभावी टक्रों की जो संख्या है परभावी टक्रों की संख्या जो है वो क्या हो जाती है डबल हो जाती है ये कंपेडिश में बहुत बार कुशन आता है NEET के अंदर भी आता है, IIT के अंदर भी आता है तो इधाना है 10 तीडिया टैम्परिचर बढ़ाने पर तकरों कि संख्या के कारण अबिकरिया का वग नहीं बढ़ता है किसके कारण बढ़ता है पर भावी तकरों की संख्या जो होती है वो दुगनी हो जाती है उर्जा किसको कहेंगे माल लेते हम इसके अंदर एक ग्राफ खिंच रहे हैं पहला है हमारा इसके अंदर देहली उर्जा दहली उर्जा क्या होगा इसके अंदर माल लिया हमने एक कोई ग्राफ खिंचा ठीक है माल लेते हैं ये कोई हमारा क्या है ग्राफ रापत हो रहा है इसके अंदर अभी हमारे पास क्या है अभिकारक है और इदर क्या है उत्पाद है ठीक है यह हमारे क्या होगे उत्पाद है यह तो इदर हमारा क्या जाएगा उर्जा आजाएगी और यहां पर अभिकिरिया की प्रगतिया आजाएगी तो देखिए इसके अंदर किसी भी अभिकारक को उत्पाद में बदलने के लि कांशे तक इतनी उर्जागर है तो वो किसमें बदल सकता है उतुपाद में बदल सकता है तो तो श्तर पार्जा जो अभिकारफों को उतुपाद में बदल देती है उसको आप क्या कहते हो देहली उर्जा कहते है तो देहली उर्जा क्या है न्यूंतम उर्जा इधानकना है न्यूंतम उर्जा जो तेजे उर्जा कहते हैं, इसको कि हमें पास होने के लिए कितने चाहिए, 33%, आप ने पढ़ा थोड़े दिनों में, और आप माल लेता हैं, आपको क्या है, 10% मांग सागे, लेकिन फिर भी आप क्या होगे, कलास के अंदर फेल होगे, तो आपको पास होने के लिए और कितने चा है तो नियूंतम लेकिन वो है क्या अधिक्य है मतलब आपको ओर चाहिए तो उस उर्जा को क्या कहते हैं सक्रियन उर्जा कहते हैं क्या कहते हैं सक्रियन उर्जा कहते हैं तो सक्रियन उर्जा क्या होती है ये नियूंतम अधिक्य उर्जा होती है उत्पाद में बदल देती है उसको आप क्या कहते हैं सक्रियन उर्जा कहते है और देली उर्जा क्या है सिर्फ न्यूंतम उर्जा है तो हम यह कह सकते हैं कि देली उर्जा देली उर्जा जो है वो किसका है इन दोनों का योग है किसका योग है इसका और इसका तो ये हमारी क्या है सक्रियन उर्जा है सक्रियन उर्जा है और ये क्या है हमारी ओसत गतिज उर्जा क्या हमारा ओसत गतिज उर्जा तो देली उर्जा क्या होती है इन दोनों का योग के बराबर होती है तो ये तह हमारा ओगया chapter complete अब हम एक numerical करेंगे जो important है और कई बार क्या होता एक्जाम के अंदर यह आपका आता ही आता है जिसमें अभिक्रिया की कोटी हमें क्या होता है ग्यात करना होता है यह आपका है question number जो है आपके NCRT books के अंदर जो दिया हुआ है 15 number question है question number 15 है उसमें मैं man man point लिख रहा हूँ और फिर हम इसको क्या करेंगे इसको solve करके देखेंगे ठीक है तो question number आपका है 15 15 के अंदर यह दिया हुआ है अभिक्रिया दिया हुआ है important है question to a plus b change into c plus d ठीक है कहता है कि इसकी बल्गतिक करते हुए निमन प्रणाम प्रापत हुए अभिक्रिया के वेक नियम और वेक इस्तिरांग को जात करना है तो इसने प्रियूग किया है first second यह question number आपका 15 है बुक में NCRT में देख लेना आप यह third और यह आपका fourth और यहाँ प और इसने क्या दिया हुआ है डी के बनने का प्रारंबिक वेक दिया हुआ है क्या दिया हुआ है इसने डी के बनने का प्रारंबिक वेक दिया हुआ है ठीक है तो एक ही concentration से 0.1 दिया हुआ है इधर भी कितना दिया है 0.1 है इधर 6 into 10 के पावर माइनस 3 में unit नहीं लिख रहा 0.3 0.2 और यह आपका है 7.2 इंटू 10 की पावर माइनस 2 और यह आपका 3rd experiment में इसने प्रानविक सांदर ताया एक इतनी ली 0.3 वी कि इतनी ली 0.4 तो बिक्रिया वे कि इसका कितना है 2.88 इंटू 10 की पावर माइनस 1 आया और फूर्थ एक्स्पेरिमेंट में 0.4, 0.1 मोल पर लिटर लिया और यह आया 2.4 into 10 की बावर माइनस 2 आया तो हमें क्या निकालना है इसका वेग नियम वेग नियम का मतलब यह हो गया कि इसमें अभिकरिया की कोटी निकालनी है इसके अंदर तो माल लेते हैं हम जो आपका वेग जो है माल लिया कि वेग जो है वो कोई भी आप माल सकते हो कहता है कि इसकी जो अभिकरिया कोटी हम X माल ले और इसकी अभिकरिया कोटी हम क्या माल ले Y माल ले अब आपने क्या देखना इसके अंदर, पहले हम A के साफ X निकालेंगे, फिर B के साफ X निकालेंगे, ठीक है, तो आपने ऐसी कंसल्टेशन चुननी हो, जिसमें क्या हो, दो एक जैसी हो, जैसे हम देखें, कि A की अगर आपने देखें, तो second और third में क्या है, point 3, point 3 है, ठीक ह हम दोनों के rate लिखेंगे, फिर उसको भाग देंगे, तो ये तो कट जाएगा, फिर इसके साफ X आप या आ जाएगे, फिर अगर हमें B के साफ X निकाल ली है, तो हम ये देखेंगे, B में क्या है, दो एक जैसी होनी चाहिए, तो इसमें point 1 है, और ये point 4 है, तो हम इसको ले है कि पहले experiment के लिए rate 1 is equal to हमारे पास क्या था, मैंने क्या माना था, A का X माना था, और B का क्या माना है, Y माना है, और K का, K का पढ़ा रहेगा, क्योंकि K जो है, वो cancel out हो जाएगा, तो rate 1 आपका है कितना, ये देखें, कितना है, 6 into 10 की पाउर minus 3, K का के लिख दीजिए, A, A की जगह भी इसके सांदरता कितनी है, 0.1 है, मान लिए ये आपको कितना है, X है, B की सांदरता कितनी है, 0.1 है, और इसकी हमने मान लिए Y, आपको मान लेना है, X मान लिजिए, Y मान लिजिए, A मान लिजिए, B मान लिजिए, R मान लिजिए, जो मानने हो मान लिजिए, ले रहे है ठीक है वही सेम के माल लिए A की आपकी X है और B की क्या है आपकी Y तो rate 4 कौन सा है यह आपका 2.4 इंटो 10 की पाउर minus 2 is equal to आपका कितना है A की का के लिखिए A कितना है 0.4 और इसका क्या X और B कितना है 0.1 और इसका क्या आपका Y है ठीक है तो माल लेते हैं इसको क्या दे दीजे एक नमबर समी करण और इसको क्या दे देते हैं हम दो नमबर समी करण दे देते हैं ठीक है तो अभी आप में क्या करना है इसको divide कर देना है second by first कर देजिए second equation को divide कर देना है किसके दोरा इसके दोरा तो लिख दीजे 2.4 इंटो 10 की पाउर minus 2 is equal to आपका क क को जाएगा 0.1 इसकी पावर X और 0.1 इसकी पावर Y तो यह आपका 0.1, 0.1 cancel ल bowl हो जाएगा के से कैंसल ल खो जाएगा यहाँ पह क्या होगा है 10 की पावर to है यहाँ पर 10 पावर three तक है यहाँ बचेगा क्या टन की पावर один बचेगा वह ऊपर चला जाएगा ठीक है जब उपर चला जाएगा तो वो 10 बन जाएगा ठीक है तो जैसे अगर चाहे तो इसको cancel यह 10 के पावर 2 2 यहां क्या बचा 10 के पावर minus 1 यह कहां चला गया उपर चला गया तो क्या बना 2.4 इसको क्या लिख सकते हैं यह पॉइंट से पॉइंट कट गया तो बचा क्या फोर की पावर एक्स बचे गया यहां पर ठीक है अब यहां पर यह कितना है 24 अपॉन 6 इसको पावर एक्स तो इसको कट कर दिजीए और 24 दो टो टोें है 24 टो प्रuttham पोटी है और प्रतम कोटि मित्स है अब बी का निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें हम A की S सांधता लेंगे, जो दोनो एक जैसी हो, ठीक है, दोनो एक जैसी हो, तो हम rate कुन सा ले लेंगे, second और third ले लेंगे, तो मैं directly लिख रहा हूं, rate second and third आपका लिख लेते हैं, इसमें, मैं directly लिख रहा हूं इसके हो गया equation third हो गई ठीक है अब rate हम क्या ले ले लिए अब rate थर्ड ले लिजिए थर्ड का कितना है 2.88 into 10 की पावर minus 1 is equal to हमारा क्या है इसके अंतर के का के 0.3 की पावर x और 0.4 की पावर y मान लेते हैं equation number 4 तो वही same 4 को divide कर दिजी आप इसके द्वारा third के द्वारा तो 4 का 2.88 into 10 की पावर minus 1 यह 4 की third equation का 7.2 into 10 की पावर minus 2 is equal to k e k तो यह हमारी कौन सी होज़े के पहले यह लिखनी है 0.3 की पावर x 0.4 की पावर y और upon हो जाएगा इसके अंदर यह वाला equation लिखना है 0.3 की x और 0.2 की y यह आपका cancel हो जाएगा यह आपका cancel हो जाएगा यह 10 की पावर minus 1 बनेगा यह उपर चला जाएगा तो यह कितना बना 28 यह उपर जाके 10 बन गया तो 2.88 को 10 से multiply किया तो 28.8 upon 7.2 आ जाएगा ठीक है और यहाँ से हमारा क्या होगा इसके अंदर यह point से point cancel 2 बन जा 2 2 बन जा 4 तो ले देके क्या बचा 2 की पावर y बच गी यहाँ पर तो इसको solve कर लीजिए इसको solve करेंगे तो आपको कितना आएगा आपका यह 4 आ जाएगा ठीक है 4 is equal to 2 की पावर y चुकिए हमें base equal करना है तो 4 को आप क्या लिख सकते हैं 2 की पावर 2 लिख सकते हैं तो यह आप बन जाएगा इसके अंदर 2 की पावर y तो base same हो गया तो y is equal to क्या हो गया आपका 2 के बराबर तो इसका मतलब b के sub x यह आपका क्या है second order reaction है तो rate क्या हुआ बस यह हमारा आ गया rate is equal to क्या है के यह A और B की पावर second order है तो square आ गया तो यह हमारा क्या आ गया इसके अंदर rate आ गया ठीक है अब wake नेताँक last हमारा आगया इसके अंदर K का wake नेताँक निकालना है तो कोई भी एक equation लेलो जैसे कुमारा इसके अंदर rate, rate आपको दिया हुआ है, कौमसा ये ले रहे हैं, rate कितना दिया, 6 into 10 की power minus 3, is equal to k, k का k लिख दीजिए, a, a की संदरता कितनी है, 0.1, ठीक है, इसकी first order है, तो power 1 हो गई, फिर उसके बाद b, b की power आपका क्या है, b की संदरता 0.1 और इसका square हो गया, बस k कमार निकालेजिए, 6 into 10 की power minus 3 is equal to k, ये आपका केतना हो गया, इसमें, 0.1 into केतना हो गया, इसके अंदर, 0.1 into 0.1, ये आपका आगया, ठीक है, square है तो दो बार लिख दिया है, मैंने, तो k is equal to 6 into 10 की power minus 3 upon 0.1 into 0.1, ठीक है, तो इसको solve कर लिजिए, ये, ये चला गया, ये त इसल हो गया, तो k is equal to कितना आगया, 6 आगया, तो इसके basis पर हम क्या कर सकते हैं, k का आपर मान क्या आद कर सकते हैं, order of reaction का मान क्या आद कर सकते हैं, तो ये तो हमारा जो है chemical kinetics chapter complete हो गया है, thank you.